हेलो एवरीवन, सो कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बढ़िया होंगे। आज की इसमें चर्चा करने जा रहे हैं CUET के बाद यूनिवर्सिटीज़ के अंदर ऑनलाइन काउंसलिंग प्रोसेस कैसे अटेंड करना होता है, कैसे आप लोग CUET के स्कोर के बेसिस पे आगे अपने एडमिशन प्रोसेस को प्रोसीड करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट करे जल्दी से स्टार्ट करते हैं हमारा ये वीडियो। सो इस वीडियो में मैं कंप्लीट गाइड लेके आया हूँ ताकि आपको आगे कैसे प्रोसीड करना है। तो सबसे पहले आप लोगों को रेगुलर विजिट करना है जिन यूनिवर्सिटीज़ के अंदर आपने अप्लाई करा है। अब हुआ क्या है कि बहुत सारे स्टूडेंट ने कुछ भी नाम डाल दिए हैं, पचास यूनिवर्सिटीज़ के नाम कर डाल दिए हैं, तो इतनी सारी यूनिवर्सिटीज़ के रेगुलर विजिट्स करना इम्पॉसिबल हो जाता है। तो ऐसे में जो यूनिवर्सिटी आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी है उस यूनिवर्सिटी पे तो आपको अपनी फोकस रखनी ही रखनी है। रेगुलरली यूनिवर्सिटी की जो वेबसाइट है उसको विजिट करना है कि कोई अपडेट आया या नहीं आया, इस साल एडमिशन प्रोसेस के अंदर, फीस स्ट्रक्चर के अंदर, सीट मैट्रिक्स के अंदर क्या चेंजेस आए हैं, ये सभी चीज़ें आप लोगों को यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर मिलेंगे। तो जितने भी CUET के अंदर अपने Application form में यूनिवर्सिटी का नाम ऐड करा है वहाँ पर नाम डाल देना सफिशिएंट नहीं है, आपको इंडिविजुअली हर एक यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाके चेक करना पड़ेगा। यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जब आप जाएंगे तो आप लोगों को वहाँ पे उनका लेटेस्ट ब्रोशर भी देखने को मिलेगा। अभी मोस्टली यूनिवर्सिटीज़ ने अपने ब्रोशर रिलीज नहीं करे हैं। ये जो ब्रोशर है इसके अंदर सारी डिटेल्स आप लोगों को मिल जाएंगी रिगार्डिंग द रिजर्वेशन, साथ में आपको फीस स्ट्रक्चर क्या होता है, प्लेसमेंट्स के रिकॉर्ड भी इवन आप लोगों को जो है यूनिवर्सिटी के ब्रोशर के अंदर दे दिए जाते हैं। साथ में कौन-कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं, आप अल्टरनेट अगर कोर्सेज भी देख रहे हैं तो कौन-कौन से कोर्सेज और आप अप्लाई कर सकते हैं, ये भी आपको यूनिवर्सिटी के ब्रोशर के अंदर मिल जाएंगे। बहुत टाइम हम क्या करते हैं, सिर्फ यूनिवर्सिटी के जाके Application form फिल कर देंगे और वहीं पर सेटल हो जाते हैं नेक्स्ट राउंड के लिए या फिर नेक्स्ट स्टेप के लिए। लेकिन ब्रोशर से आपकी बहुत सारी चीज़ें जो हिडन डाउट्स होते हैं वो क्लियर हो जाते हैं। इसके अलावा हर एक यूनिवर्सिटी, जितनी भी यूनिवर्सिटी हैं सभी अपनी वेबसाइट पे एफएक्यू जो है अपलोड करती हैं। एफएक्यू होता है फ्रीक्वेंटली आस्क क्वेश्चन। तो जो आपके डाउट है मोस्टली सभी स्टूडेंट्स के वो डाउट होते हैं, तो उन स्टूडेंट्स के जो डाउट पूछे गए हैं उसके बेसिस पे वो अपने आंसर्स को भी रिलीज करते हैं। वो आपको काफ़ी हेल्प करेंगे आपके एडमिशन प्रोसेस के अंदर। आप लोगों को हर एक यूनिवर्सिटी का Application form भी फिल करना पड़ेगा। सिर्फ नाम डाल देने से आप लोग उस यूनिवर्सिटी के लिए एलिजिबल नहीं हो जाते। जैसे कि अगर एक एग्जांपल के तौर पे बोलूँ कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में किसी स्टूडेंट को अप्लाई करना है, अब उसने CUET में तो नाम मेंशन कर ही दिया था, अब यहाँ से आपको आगे प्रोसीड कैसे करना है, आपको दिल्ली यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाना है और इनका ऑनलाइन काउंसलिंग का प्रोसेस जो है आपको समझना है। अब समझते कैसे हैं, समझते हैं इस चीज़ को भी अच्छे से। अभी आप क्या कर रहे हो, एक सिंगल पोर्टल से, सिंगल पोर्टल से एक सिंगल एग्जाम दे रहे हो CUET का, और उसके बेसिस में मल्टीपल यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई कर रहे हो।
अब जब आप जाते हो एक यूनिवर्सिटी के पास, जैसे कि दिल्ली यूनिवर्सिटी के पास, इसके पास भी अपने 70 कॉलेजेस हैं। ऐसी बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ होंगी जिनके अंदर एफिलेटेड कॉलेज मोर देन 70 मिलेंगे, कहीं पे 50 प्लस कॉलेज मिलेंगे, कहीं पे 60 प्लस कॉलेजेस मिलेंगे। तो आप वहाँ तक कैसे पहुँचोगे? तो ये जो यूनिवर्सिटीज़ हैं ये भी अपना एक सेंट्रलाइज्ड ऑनलाइन काउंसलिंग का प्रोसेस आगे आपको करने के लिए देते हैं। सेंट्रलाइज्ड का मतलब क्या होता है कि आपको एक Application form फिल करना होगा और उस Application form के बेसिस पे यूनिवर्सिटी आपकी चॉइस मांगेगी, आप हमारे कौन से कॉलेज में जाना चाहते हो, कौन से कॉलेज को पहली प्रेफरेंस देना चाहते हो। ये सारी चीज़ें आप लोगों को इनके ऑनलाइन काउंसलिंग के प्रोसेस में देखने को मिलती है। सो, जिसके भी आपको फेज़ दे दिए, दे दिए जाते हैं। तो पहला फेज़ मोस्टली जो होता है आप लोगों की बेसिक डिटेल्स लेता है। बेसिक डिटेल्स किस चीज़ की लेता है कि आपका नाम क्या है, आपके फादर का नेम क्या है, आपने CUET का एग्जाम दिया है, उसका Application form का नंबर क्या है, ये सारी डिटेल जो होती है बेसिक डिटेल होती है। दूसरा फेज जो होता है, मैं csas के पोर्टल के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, ये सभी यूनिवर्सिटीज़ का रूल होता है। पहला फेज होता है आपका बेसिक डिटेल्स का, फेज टू होता है जिसके अंदर आपसे चॉइसेस मांगी जाती है कॉलेजेस में एडमिशन के लिए। इसके बाद फेज थ्री होता है आप लोगों का अलॉटमेंट। अलॉटमेंट यानी कि आपकी चॉइस के बेसिस पे, आपके स्कोर के बेसिस पे आपको कौन से कॉलेज में एडमिशन दिया जा रहा है। जितना अच्छा आपका CUET का स्कोर होगा, जितनी अच्छी आपकी मेरिट होगी, उतने ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग चांसेस बनते हैं आपके उन टॉप कॉलेजेस में एडमिशन लेने के। तो ये जो प्रोसेस है एक्चुअल में स्टार्ट होगा आप लोगों का CUET के एग्जाम के रिजल्ट के आ जाने के बाद। फिलहाल में अभी आप अपने मेरिट के ऊपर पूरा पूरा फोकस करिए, जितनी अच्छी मेरिट उतना अच्छा college. Attend online counselling and stay up to date. जी हाँ, सिर्फ और सिर्फ प्रोसेस को समझ लेना ही आसान लगता है हमको। उसके बाद जब आप इस काउंसलिंग को अटेंड करते हो तो आपको पता चलता है कि भाई कितना कॉम्पिटिशन है आज की डेट में, मेरे साथ कितने सारे स्टूडेंट हैं जो इस काउंसलिंग को अटेंड कर रहे हैं। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या होता है कि अप टू डेट रहना। अब होता क्या है कि पहले राउंड की डेट क्या है, बहुत सारे स्टूडेंट डेट्स मिस कर जाते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट राइट टाइम पे अपने कॉलेज को फ्रीज नहीं करते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट अपनी राइट टाइम पे कॉलेज की फ़ीस पे नहीं करते हैं। इससे क्या होता है कि वो जो सीट आपको मिलनी थी, जिस सीट के आप हकदार थे, वो सीट आपके नेक्स्ट रैंक वाले स्टूडेंट को या फिर नेक्स्ट परसेंटाइल वाले स्टूडेंट को फॉरवर्ड कर दी जाती है। तो जिस जगह पे आप जाने वाले थे वहाँ पे आप बैठेगा कोई और आपकी जगह, सिर्फ एक गलती से कि आप अप टू डेट नहीं थे। तो अपने आप को अप टू डेट रखना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Pay college fee on time. जैसे ही आप लोगों को कॉलेज के अंदर सीट अलॉटमेंट मिल गई, कॉलेज ने आपको ओके कर दिया, डन कर दिया, आप अपनी फ़ीस प्रायोरिटी में जाके पे कर दो। और इसकी जो डेट होती है, ध्यान रखना, जब आप एक यूनिवर्सिटी में अप्लाई करते हो तो उस यूनिवर्सिटी के अंदर लैक्स के अंदर इन जो है एप्लीकेंट्स अप्लाई करते हैं। अब आप खुद समझ सकते हो कि इतने लैक्स को पर्सनली मैसेज करना कि भाई आज ये डेट आ गई है, आज वो स्टेप है, आपने आपको ये करना है, तो ये सब चीज़ें नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल होती है। तो इसके लिए यूनिवर्सिटीज़ जो है एक पब्लिक नोटिस रिलीज़ कर देती है। आप जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ देखोगे, जितनी भी मोस्ट पॉपुलर यूनिवर्सिटीज़ जिसमें नंबर ऑफ Application ज़्यादा है, वहाँ पे आपका पब्लिक नोटिस रिलीज़ कर दिया जाता है ताकि उस नोटिस के थ्रू सभी स्टूडेंट्स अपनी इन्फॉर्मेशन को देख सके। तो ये चीज़ें आप लोगों को रेगुलरली बेस पे चेक करनी है। यहाँ पे ऑनलाइन काउंसलिंग का जो प्रोसेस है सबका अलग-अलग होगा, हर एक यूनिवर्सिटी का अलग होगा। आप सिर्फ एक एग्जाम कॉमन दे रहे हो, आप सभी यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो, लेकिन उन यूनिवर्सिटीज़ के पास भी आपको जाके अप्लाई करना होगा। तो ये है इंपॉर्टेंट डिटेल्स जो कि आप लोगों को अपने ध्यान में रखनी है। बाकी अपनी मेरिट पर सबसे ज़्यादा फोकस करिए, जितने अच्छे आपकी मेरिट उतना अच्छे चांसेस होंगे। और इसके साथ मैं आप लोगों को इन्फॉर्म करना चाहूँगा कि Higher Education ने आप लोगों के लिए CUET के लिए क्रैश कोर्स लॉन्च करा है और ये फाइनल क्रैश कोर्स है थर्टी डेज़ का, जिसके अंदर हम बहुत ही रैपिड स्पीड से अपनी प्रिपरेशन आप लोगों को लाइव क्लासेस के थ्रू कराने जा रहे हैं। इंस्टेंट डिस्काउंट आप लोगों को दिया जा रहा है। ट्रिपल नाइन के अंदर आप CUET की प्रिपरेशन ज्वाइन कर सकते हैं Higher Education के साथ लाइव क्लासेस के थ्रू। आप जाएंगे Higher Education की Application पे, English plus general test coupon आपको जस्ट अप्लाई करना है और ये कूपन सिर्फ और सिर्फ सेवन डेज के लिए वैलिड है। जितना लेट करोगे उतना ही चांसेस कम होगा आपके cuet के अंदर अच्छे परसेंटाइल लाने का। तो आज से ही अपनी कमर कस लो, अगर प्रिपरेशन नहीं कर रहे हो तो आके ज्वाइन करो। यहाँ पे आपको ऑनलाइन क्लासेस के साथ साथ मॉक टेस्ट सीरीज भी दी जा रही है वन थाउजेंड के अंदर टिल दी एग्जाम। जब तक आपका CUET का एग्जाम होगा तब तक आपको यहाँ पे क्लासेस मिलने वाली है। तो डोंट मिस इट आउट. अगर आप चाहते हैं कि मैं डोमेन के साथ स्टडी करूं तो डोमेन के लिए भी हमारा जो कोर्स है वो बहुत ही नॉमिनल अमाउंट के अंदर आपको दिया जा रहा है। अब यहाँ पे आप लोगों को क्वालिटी भी मिल रही है, डोमेन्स भी मिल रहे हैं, डेली लाइव क्लास भी मिल रही है, मेंटोरशिप भी मिल रही है, सब कुछ आप लोगों को यहाँ पे CUET का दिया जा रहा है। बहुत ही लिमिटेड से टाइम के लिए CUET की प्रिपरेशन का ये आपको लाइव कोर्स मिल रहा है। इसके अलावा आप अगर फिजिकल बुक्स के साथ जाना चाहते हो तो फिजिकल बुक्स के साथ भी हमारे पास प्रिपरेशन अवेलेबल है। अगर आप IPU यूनिवर्सिटी को टारगेट कर रहे हो तो उसके लिए आपको अलग से कोर्स परचेज करना होगा, IPU प्लस CET, जिसके अंदर आपको विद ई बुक्स आपका जो कंप्लीट कोर्स है वो दे दिया जाएगा। अब दोनों कोर्सेज में डिफरेंस क्या है? IPU CET और CUET के कोर्स के अंदर ड्यूरेशन का डिफरेंस है। CUET का एग्जाम आप लोगों का हो जाएगा थर्टी मई तक कंप्लीट, IPU CET का एग्जाम लेट तक होगा तो उसकी प्रिपरेशन भी आपको लेट तक कराई जाएगी और उसके जो सब्जेक्ट्स हैं सेक्शन से बिल्कुल डिफरेंट होते हैं CUET के एग्जाम से, तो उस पर ज़्यादा वर्कआउट करना पड़ता है। तो यहाँ पे आप लोगों की जो प्रिपरेशन है और भी अच्छी हो जाएगी अगर आप CUET प्लस IPU CET के साथ जाते हैं, और अगर आप एक्सक्लूसिवली CUET की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो भी आप उसके लिए हमारे साथ जुड़ सकते हैं। आई होप ये वीडियो आप लोगों को यूजफुल लगी होगी। वीडियो यूजफुल लगी है तो लाइक जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, thank you so much.